नमस्कार आप देख रहे हैं टार्गेट विदालोक ओनलाइन इंस्टिटूट मैं हूँ विवेक मिस्र एट पीम न्यूज बुलेटिन में उन तमाम खबरों की चर्चा करेंगे जो आपके परिक्षाओं के लिहाद से महत्वपूर हैं लेकिन उसके पहले आज की हैटलाइन्स पर एक नजर केंद्री खाद्य मंत्राले ने राज्चों और केंद्र सासित प्रदेशों को जारी किया नर्देश कहा राष्टी खाद्य सुरक्षा के तहत दिव्यांग जनों को भी करें सामल काला सागर में तुर्की को मिला अब तक का सबसे बड़ा प्राकृतिक भंडार 2023 में करेगा इसका उत्पादन और उपयोग अनुभाव न होने पर चुनोतियों का भी करना पड़ेगा सामना तो चलिए आज की बड़ी खबरों के साथ आज के बुलिटिन की सुरुवात करते हैं केंद्री खाद मंत्राले ने देश की सभी राज्यों और केंद्र साशित प्रदेशों को पत्र लिक कर सभी पात्र दिव्यांग जनों को खाद सुरक्षा अधनियम 2013 के तहत सामिल करने को कहा है दरसल 23 अगस्त को केंद्री खाद मंत्राले ने कहा कि सभी योग दिव्यांग जनों को सभी राज और केंद्र सासित प्रदेश को राश्टी खाद सुरक्षा कानून के तहत सब्जिटी वाले खाद्यान उपलब्ध कराए आपको बता दें कि केंद्र सरकार राश्टी खाद सुरक्षा अधनियम के तहत प्रत्यक लाभार्थी को सभी वाला एक रुपए से तीन रुपए प्रत्य किलोग्राम की दर से पाँच किलोग्राम खाद्यान दिया जाता है मंत्राले ने कहा कि राज्यों और किर्ण सासित प्रदेशों से कहा गया है कि राश्टी खाद सुरक्षा अधनियम के तहत नहीं आने वाले योग के दिव्यांग व्यक्तियों को नया रासन कार्ड जारी करें जिन दिब्यांग जनों के पास रासन कार्ड नहीं है उन्हें आत्म निर्भर भारत पैकिस के तहट सामिल किया जाएगा राश्टी खाद्य सुरक्षा अधनियम 2013 की धारा 10 में अन्तियोदय अन्य योजना के तहट व्यक्तियों की कवरिज का प्रावधान किया गया है जो इस योजना के लिए लागो दिसा निर्देशों के अनुसार हो जो संबंधित राज्य सरकार करें उस प्रकार अन्य घरों को प्राथमिक्ता वाले घरों के रूप में कवर किया जाएगा गौरतलम है कि भारत सरकार का आत्म निर्भर भारत पैकेज ऐसे व्यक्तियों के लिए है जो राष्टिय खाद्य सुरक्षा अधनियम या किसी भी राज्य योजना के अंतरगत नहीं आते इसके अलावा केंद्र सरकार ने लोकडाउन के दोरान गरीब जनता की समस्याओं का निराकरण करने के लिए प्रधान मंत्री गरीब कल्यान योजना की सुरुवात की गई थी इसमें परिवार के हर सदस्य को पाँच किलो गेहूं या चावल वह एक किलो चने की दाल मुफ्त दिया जाता है तुर्की के राष्टपती रजब तैयब इर्दुगान ने काला सागर क्षेत्र में अब तक के सबसे बड़े प्राकरतिक गैस की घोशना की है राष्टपती इर्दुगान ने जानकारी देते हुए कहा कि फतेह नाम के ड्रिलिंग जहाज की मदद से खोजा गया यह गैस भंडार तकरीबन 320 अरब क्यूबिक मीटर का है साल 2023 में तुर्की एक गड़तांत्रिक देश के रूप में 100 वर्सों का सफर पूरा करने के मौके पर इस गैस भंडार का उपयोग करेगा आपको बता दें कि यह गैस भंडार तुर्की के तट से करीब 100 नौटिकल मील उत्तर में काला सागर के क्षेत्र में मौजूद है नीचे तक ड्रिलिंग की जाएगी इस उपलब्धी से तुर्की अपने को तेर निर्यातक देश के मामले में अग्रणी बनाना चाहता है यह विशाल भंडार ना सिर्फ तुर्की के लिए बलकि 2020 में वैस्विक अस्तर पर अब तक का सबसे बड़ा गैस भंडार है यह तुर्की के अर्थव्यवस्था को मजबूत करने के साथ साथ तुर्की के उर्जा आयात बिल को भी कम करेगा गौरतलम है कि साल 2019 में तुर्की का उर्जा आयात बिल 41 बिलियन अमेर की डॉलर तक पहुँच गया था इस बीच तुर्की के आधिकारिक मुद्रा लीरा में बड़ी गिरावट देखी गई तुर्की को यह सफलता ऐसे दौर में मिली है जब पूर्वी भूमद्य सागर के विवादित क्षेत्र में तेल और गैस की खोज को लेकर तुर्की और ग्रीस के बीच लगातार तनाव चल रहा है तुर्की ने विवादित क्षेत्र में तेल वग गैस भंडार की खोज के लिए एक जहाज भेजा था इसके बाद दोनों देशों की गतविधी इस क्षेत्र में बढ़ गई इस विवाद को देखते हुए फ्रांस ने तुर्की के समर्थन में पूर्वी भूमद शागर क्षेत्र में अपना एक समुद्री जहाज भेजा था आपको बता दे कि तुर्की और ग्रीस दोनों ही उत्तरी अटलांटिक संधी संगठन या नाटो समों के सदस्य हैं विशेशग्यों की माने तो इस क्षेत्र में गैस उत्पादन के लिए एक बड़े निवेश क आवश्यक्ता एक चुनवती है इसके साथ ही साथ उत्पादन कारे में तकरीबन एक दसक का वक्त भी लग सकता है इन सबके बावचो तुर्की को इस भंडार से सफलता पुर्वग गैस निकालने का कोई अनभव नहीं है जिसके लिए तुर्की को अन्य देशों की शहायता भी लेनी पड़ सकती है विशेशग्यों की माने तो तुर्की की यह उपलब्धी इतनी बड़ी नहीं है कि तुर्की को उर्जा के क्षेत्र में पूरी तरह से आत्म निर्भर बना दे तुर्की का यह तेल भंडार मिसर के जोहर गैस भंडार का एक तिहाई ही है और अबंत अपने पद से इस्तिफात दे दिया था राजिव कुमार को विभिन क्षेत्रों में सारवजनिक नीती और प्रसासन में 30 वर्सों से अधिक का अनभव है वर्तमान सरकार की वित्ती समावेशन यूजना को आगे बढ़ाने में राजिव कुमार की महत्तपूर भूमिका थी आपको बताते चलें कि भारती सम्विधान का भाग 15 चुनावों से संबंधित है सम्विधान के अनुच्छे 324 से 329 तक चुनाव आयोग और सदस्यों की सक्तियां कारिकाल पात्रता आदि से संबंधित है मूल सम्विधान में निर्वाचन आयोग में केवल एक चुनाव आयोक्त का प्रावधान था एक अक्टूबर 1993 को इसे 3 सदस्यी कर दिया गया जिसमें एक मुख चुनाव आयोक्त और दो चुनाव आयोक्त का प्रावधान है मुख चुनाव आयुक्त और चुनाव आयुक्त की नियुक्तिर राष्टपती द्वारा किया जाता है हाल ही में कर्मचारी राज बीमा निगम यानि E.S.I.C. ने बिरोजगारी लाभ योजना यानि अटल व्यक्ति कल्यान योजना को जून 2021 तक के लिए बढ़ा दिया है लागू किया गया था इस योजना का उद्देश्य उन लोगों का समर्थन करना है जिन्होंने अंतर राष्टिय संकट या घरेलू संकट के कारण अपनी नौकरी खो चुके हैं वर्तमान में रोजगार पैटर्न में बदलाव कोविट-19 के कारण आया है इस योजना को वर्स 2018 में पेस किया गया था यह योजना बेरोजगारी की स्थिती में सीधे बीमित व्यक्तियों के बैंक खाते में नगद भुगतान करती है इस योजना के तहत स्रमिक कम से कम तीन महेने तक बेरोजगार रहने के बाद ESIC की ओर से कुल योगदान का 47 फिस्दी प्राप्त कर सकते हैं देश में खेलों का सरवोच पुरसकार राजीव गांधी खेल पुरसकार के रिए क्रिकेटर रोहित सर्मा सहित पाच नामों की घोशना कर दिया गया रोहित सर्मा के अलावा महिला पहलवान विनेस फोगाट, हाकी कौपतान रानी रामपाल, टेबल टेनिस खिलाडी, मनिका बत्रा और पैरा ओलंपिक टी मरियपन का नाम सामिल है रोहित सर्मा यह पुरसकार पाने वाले चौथे क्रिकेटर हैं रोहित से पहले इस पुरसकार को सचिन, धोनी, कोहली को दिया जा चुका है वहीं अरजुन पुरसकार के लिए 27 नामों की सिफारिस की गई हैं जिसमें उभरती, युवा, महिला, पहलवान, दिब्या, काकराना का नाम भी सामिल है हौकी कोच रमेश पठानिया समेत आठ प्रसिक्षकों को आजीवन योगदान के लिए दोणाचार पुरसकार से समानित किया जाएगा यह पुरसकार 29 अगस्त को वर्चुल माध्यम से राष्टपती भवन से वितरित किये जाएगे 21 अगस्त 2020 को मक्षरों द्वाना फैलाए गए वेस्ट नील वाइरस के कारण स्पेन में दो लोगों की मौथ हो गई वेस्ट नील वाइरस पहली बार 1937 में यूगांडा में खोजा गया था यह पक्षियों में पाया जाता है और मक्षरों से मानों में फैलता है वेस्ट नील वाइरस एक RNA वाइरस है जो वेस्ट नाइल बुखार का कारण बनता है यह वाइरस फ्लोवी विरेडे परिवार से सम्बंधित हैं इसी परिवार के जीका वाइरस येलो फीवर वाइरस और डेंग्यू वाइरस भी है इस वाइरस को अन्य संक्रमित जानवरों उनके रक्त और उनके उतकों से भी प्रेसित किया जा सकता है इसके प्राथमिक सोस पक्षी हैं मनुस्यों के अलावा घोडे इस वाइरस से सबसे ज्यादा प्रभावित होते हैं घोडे के लिए टीके उपलब्ध हैं लेकिन मनुस्यों के लिए अभी तक इसका कोई प्रभावी टीका नहीं है हाल ही में उत्तर बंगाल के जलपाई गुडे जिले के गोट मारा निस्नल पार्क में भारती बाइसन यानि भारती गौर का सब मिला है इसका वैज्यानिक नाम बोस गोरस है जबकि अस्थानी नाम गौर है यह मूल रूप से दक्षण तथा दक्षण पूर्व एसिया में पाए जाने वाले एक बड़ा काले लोम यानि बालों से ढखा गोजाती पशू है वर्तमान समय में इसकी सबसे ज्यादा आबादी भारत में पाई जाती है वर्स 1986 से यह अंतरराश्टी प्राक्रतिक सन्रक्षण संग यानि IUCN के रेड लिस्ट में शामिल है गोटमारा नेशनल पार्क पस्रिम बंगाल के जलपाई गुड़े जिले में अवस्थित है यह पार्क मुख्य रूप से भारती गैंडे की आबादी के लिए जाना जाता है अगस्त के दूसरे शप्ता के दौरान भारत का विदेशी मुद्रा भंडार 2.9-3 बिलियन डॉलर के कमी के साथ 535.25 अरब डॉलर पर आ गया है अब भारत विश्व में सरबाधिक विदेशी मुद्रा भंडार वाले देशों की सूची में चोथे अस्थान पर है इस सूची में चेन पहले अस्थान पर बना हुआ है विदेशी मुद्रा भंडार को आरक्षित परिशंपत्ती भी कहा जाता है इसमें केवल विदेसी रूपए, विदेसी बैंक की जमापूजी, विदेसी ट्रेजरी बिल और अलपकालिक तथा दीर्गकालिक सरकारी परिसंपतियों को सामिल किया जाता है फिलहाल 8 पीम के इस न्यूज बुलिटिन में बस इतना ही हमारा ये वीडियो आपको कैसा लगा हमको जरूर बताएं वीडियो को लाइक करिए, दोस्तों के साथ सेर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपनी तैयारी को एक नई दिशा देने के लिए जुड़े रहिए टार्गेट विदालोक ओनलाइन इंस्टिटूट से मुझे दिजिए इजाजत नमस्कार